COLON CANCER. अस्वस्थ खान पान की आदत दे सकती है COLON CANCER को दस्तक। COLON CANCER बड़ी आंत का कैंसर है। कोलोरेक्टल कैंसर देश में सबसे ज़्यादा व्यापक कैंसर में से छठा कैंसर है। यह कैंसर दुनिया भर में तीसरा सबसे आम कैंसर है। कैंसर हमारे देश में मेडिकल क्षेत्र की सबसे बड़ी चुनौतियों में से एक है, लेकिन कैंसर पूरी फहरिस्त में से कोलोरेक्टल कैंसर या COLON CANCER से अधिकतर लोग अनभिज्ञ हैं। COLON CANCER बड़ी आंत का कैंसर है, जो आपके पाचन तंत्र का अंतिम भाग है। COLON CANCER एवं रेक्टल कैंसर मिलते जुलते कैंसर हैं और इन्हें एक साथ कोलोरेक्टल कैंसर कहते हैं। आंकड़ों के अनुसार कोलोरेक्टल कैंसर देश में सबसे ज़्यादा व्यापक कैंसर में से छठा कैंसर है। यह कैंसर दुनिया भर में तीसरा सबसे आम कैंसर है। यह विश्व स्तर पर प्रत्येक वर्ष 18 लाख व्यक्तियों में होता है और आठ लाख बासठ हज़ार मौतों का कारण बनता है। इस कैंसर के होने का लाइफ टाइम जोखिम 20 में से एक है। COLON CANCER की शुरुआत एक पॉलिप से होती है। यह पॉलिप्स कोशिकाओं का एक छोटा समूह या गुच्छा होते हैं जो गैर कैंसरस होते हैं। समय के साथ कुछ पॉलिप्स COLON CANCER बन सकते हैं। कोलोरेक्टल कैंसर का पारिवारिक इतिहास, कम फाइबर, ज़्यादा चिकनाई वाला भोजन, सुस्त जीवन शैली, मधुमेह, मोटापा, धूम्रपान एवं शराब का सेवन इसके खतरे को बढ़ा देते हैं। यदि आपकी आंत की आदतों में बदलाव हो, जैसे दस्त या कब्ज जो चार सप्ताह से अधिक समय तक रहता है, आपके मल में रक्त स्राव हो, लगातार पेट की समस्याएँ जैसे कि ऐंठन, गैस या दर्द रहे तो इसे नज़रअंदाज न करें। यह COLON CANCER का लक्षण हो सकता है। साथ ही लगातार कमजोरी या थकान महसूस करना, वजन कम होना, हीमोग्लोबिन में कमी जैसी समस्याएँ भी देखी जा सकती हैं। जिन लोगों को COLON CANCER का ज़्यादा रिस्क है, जैसे परिवार में किसी को यह बीमारी रही है या 50 साल की उम्र से अधिक हैं, उन्हें समय समय पर स्क्रीनिंग करनी चाहिए। कोलोनोस्कोपी, जिसमें एक दूरबीन द्वारा बड़ी आंत को अंदर से देखा जाता है, रक्त स्क्रीनिंग का सबसे अच्छा तरीका है। यदि जांच में एक बार COLON CANCER की पुष्टि होती है तो डॉक्टर अन्य की तरह जांच बता सकता है, जिससे कैंसर की स्टेज का पता लगाया जा सके। उसी हिसाब से इलाज प्रक्रिया तय की जाए। COLON CANCER के इलाज में सर्जरी से लेकर कीमोथेरेपी, रेडियोथेरेपी जैसे इलाज शामिल हैं, जो इसकी अलग अलग स्टेज पर निर्भर करते हैं। इसका उपचार कैंसर के प्रकार और अवस्था पर निर्भर करता है। यदि समय पर पकड़ में आ जाए तो सबसे अच्छा विकल्प सर्जरी है, लेकिन यदि यह बढ़ जाता है तो अन्य विकल्पों को अपनाना भी आवश्यक हो जाता है। जितना जल्दी बीमारी का पता चलता है, ठीक होने की संभावना भी उतनी अधिक होती है।
इन बातों का रखें ध्यान। अपने भोजन को फाइबर से भरपूर बनाएं। फल, हरी सब्जियां जैसे पौष्टिक भोजन अधिक करें। फास्ट फूड एवं जंक फूड से परहेज करें। सही मात्रा में पानी पिएं। नियमित रूप से व्यायाम या कोई ना कोई फिजिकल एक्टिविटी करें और एक्टिव रहें। नशीले पदार्थों का सेवन बिल्कुल नहीं करें। सामान्य से अधिक वजन न बढ़ने दें। धन्यवाद।